दिल्ली के रिडिशन ब्लु होटल में मान हंट दो ञजार अठार फैशन सो का ओडिशन किया गया शो में दिल्ली के बाहर से मेल मौडल्स ने ओडिशन देकर अपना सपना साकार करने का कदम उठाया मैन हंट 2018 शो की आयोजी का दिपाली फर्णिस रेसम चावला ने बताया इस फैशन शो के जरिये मॉडल्स को इंटरनेशनली प्रेटफॉर्म दिलाना प्रविदेशों में भारत की पैचान बरकरार रखने का काम ये मैन हंट 2018 का शो करेगा शो का फिनाले दिली के रेडिशन ब्लू होटल अक्टूबर 2018 लास्ट में होगा पैसिकली प्रेलिम्नरी है मैन हंट इंटरनेशनल की मैन हंट इंगिया जो तीस साल से अलड़ी एग्जिस्टिंग है हम लोग पहली बार कररें इंडिया में और हम लोग इसको रिवाइव कर रहें एक जमाने में मैन हंट वस बहुत बड़ा इवेंट हुआ करता था तो कुछ सालों से उतना नहीं हो रहा तो हम लोग इस बार से रिवाइव कर रहें उसको और यह बिसिकली एज ग्रूप 18-35 के बीच में जो मैन होते हैं उनके लिए है और जैसे मैंने बताया यह इस नाट अल अल बाउट इसक्स पैक्स हम चाहते हैं कि मैंन भी अपने अपको सिलिब्रेट करें अज तक लेडिस को हमेशा फोकस मिला है पैजिंट में हुआ फैशन इंडस्ट्री में हुआ प्रड़क्स के इसमें हो ओल्वेज ऑल्वेज वुमन इस इन सेंटर तो हमें लगा कि अभी मैंन को मैंन को भी यह शुर्ण सुस्तार की जड़त लड़कियों को या महीलाओं को इसमें अपने ऑपको आगे आने का मोका मिलता है अपने अपने आपने आपको आगे क्तला का मुवका मिलता है तो एक नई की стоит गैंडर इक्वालिटी इन कूज एक मख्यार से सोच दो हमेशा वार्च जणर उड़का कि गर्द के अपने आपको ख्याल दखने की ज़रूरत नहीं है, जो हमारी दिमाग में है, वो ऐसा नहीं है, और ऐसा नहीं होना चाहिए, I think men को भी अपने आपको बनाये रखना चाहिए, जैसे फीमेल्स अपने आपको इंपोर्टेंट फील करना चाहिए, और वो होता है, जब उनके लिए कोई प्लाट्फर्म हो, जहां पर उनको एक्स्प्लोर करने की अपॉर्चुनिटी मिले, तो I think इस अपॉर्चुनिटी के साथ हम लोग सोचने की साथ माइंट सेचेंज हो जाए, आपको नाम है, प्रतिबा सोश, I am director of Curves Alive, that's my grooming brand, और अभी आज हम यहां पर इकठा हुए हैं, Manhunt के auditions के लिए, Manhunt India एक ऐसा platform है, जो की 30 साल पुराना है, this year we have the 30th anniversary in Australia for Manhunt, and Mrs. Dipali Fadness मेरे साथ है, आज चन्नाई से आई है, and यह Manhunt India की director है, So, I am attached as a talent partner with Manhunt, and हम कोशिश कर रहे हैं इस pageant को फिर से revive करने की, कुछ 18 साल से यह इंडिया में काफी कम चलन है, because of maybe more of beauty pageants for women, So, men's का beauty pageant काफी कम हो गया है, so, अब इस साल से हम इस pageant को revive करने की कोशिश कर रहे हैं, और हम उनको बहुत अच्छा start मिला है, डेली के audition से हम start कर रहे हैं, So, in Delhi में कितने बच्चे यहाँ पर पार्टिस कर रहे हैं, और इसके लावा कौन-कौन से सेट्स पे और और भी आपको जम्मेवारी ले गई है, मैं, Delhi में, actually, we have more than 6-700 people who have inquired on our website and everything, and आज काफी अच्छा मारे पास यहाँ पर फुटफॉल है, जो मैंहन के लिए, आज के लिए हैं, we are just starting in 10 minutes, and Delhi के बाद, as you can see, we are going to FBAR, is our venue partner in Ludhiana, so Punjab, हम पूरा वहाँ पे Chandigarh और Ludhiana के auditions में cover करेंगे, उसके बाद, we'll be going to Rajasthan, Bangalore, Karnataka cover करने के लिए, और उसके बाद, फिर हम है मार्चल में करेंगे. किस तरह का platform बाद में इन बच्चों को मिलने वाला manhunt के जड़ी है? फिलहाल, जो भी हमारे सारे cities और states से हम select करेंगे manhunt के platform के लिए,